पुत्र, हस्तिनापूर को एक उत्तरा अधिकारी देने का करतव्य तुम्हारा है असंभा भैताओ मेरे हाथों रिशी किंदम की हत्या हुई है मादरी के कहने पर मैं स्वर्ण हिरन का आखिट करने गया था जब भोल से रिशी किंदम को मेरा बान लगा तब वे अपनी पतनी के साथ थे मेरे एक ही थीर से उन दोनों के प्राण चले गए तुझे मैं श्राप देता हूँ यदि तुम अपनी पत्नी के निकट गए तो तुमारे प्राण निकल जाएंगे तुमारे माध्यम से तुमारी पत्नी को कभी संतान प्राण नहीं हो सकता ये मेरा श्राप है मेरे माध्यम से मेरी पत्नी को संतान प्राप्त नहीं हो सकती दाओ तो क्या ये हस्तिनापूर का दुर्भाग है कि उसका सिहासन सदैव रिक्त रहेगा किसी चमतकार, मंत्रबल अत्वा, नियोग से यदि मेरी पत्नी को कोई पुत्र प्राप्त हो तो उस पुत्र को दत्तक लेकर भी मैं उसे हस्तिनापूर का उत्रादिकारी घोशित कर दूँगा इश्वर करे, ऐसा कोई चमतकार हो चलो, आजाओ, चलो, बैठो यहाँ करन को ऐसे प्रेन की आबाशकता है मेरी माना तो इसे कुंती के पास ही छोड़ दो माता का प्रेम ना सही परन्तू, माता के जैसा प्रेम तो मिल जाएगा कभी मेरा पुत्र नहीं बन सकता है आई हो और इस मालक को मैं प्रेम नहीं तुझी आई है माता, मुझी भी अपने हादों से बोजन कराओ कोई अपशित प्रेम करन को पाना ही मेरी जीवन के एक पीड़ा है करन्तू, तुम ठीकते हो ना, कोई पीड़ा तो नहीं है ना तुम्हें आज राते हैं तुम्हें करने बाहर करें करन्तू, ऐसे प्रेम क्या बश्कता है मेरी मानों तो इसे कुंती के पास ही छोड़ा क्ये है, क्ये है राजकुमारी आपकी आग्या लेना चाहते हूं हमारे प्रस्थान का समय हो गया है गर्ण, पुत्र कुछ समय और उक्जाते अधिरत्मोद है राथ्री का समय है आपकर प्राथाकाल प्रस्तान कर सकते हैं कल प्राथाकाल बहुत देर ना हो जाए राजकुमारी कर्ण की माता चिंतित होगी कर्ण पुद्र राजकुमारी की चरंस परश करो और उनसे आखिया लेला कर्णिते बहुत पर येला कर दो तकिंद राजक रखिया लेजित राजकुमारी की चर्ट राजकुमारी की चर्ट राजकुमारी की माता बहुत मेरा इस्मारन करोगे ना पत्थर यह मेरे लिए काई गई पहली लोरी थी देवी कुंती इसलिए मैं हमीशस बन रखूंगा पहली देवी काई जयो इसलिए गल मेरे लिए एक उल देवी कुंती कर दो झाल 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 गाल कि अपनी पत्नी को समझाओ सुषेंग, उन्हें बताओ कि महारानित कुंदी को उसकी पुत्र से कितना प्रेम था, करन कुरोथ का नहीं प्रेम का लिखा रही है, यदि वो अभी भी नहीं मानी, तो मैं कहे देता हूं, करन को मैं अपने साथ ले चलूंगा, अन्हें तब मारानि कुंदी के पास छुड़ जाऊंगा, उन्हें भी पुत्र का प्रेम मिल जाएगा, नियती का खेल भी विच्चित रहे, करन कुमाता का प्रेम नहीं, और भारानि कुंदी को संतान की कोई संभाब नहीं, ताथ परिया, जिशी किंदम का श्राफ है को, यदि उन्हें अपनी पत्नी को स्पर्श भी किया, तो उन्हें मृत्ति हो जाएगा, महारानि कुंदी को कभी संतान नहीं हो सकती, अधी, अधी, आपका पुत्र बहुत तेची स्वी, ऐसा बानत, इसी महान राजश्य के सम्राठ हो सकते थे, अधीरत, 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 नियती का खेल भी बिशेतर है, कर्ण कुमाता का रेम नहीं और भारानी कुछ संतान की कोई संबाबना नहीं अपने प्रण का विस्मर्ण हो गया अधीरत महुदे नहीं देवी, किन्तु जिस बालक का उत्तरदाई तो आपने मेरे सर दिया था उसके भाविश्य का स्मर्ण हो गया एक सी का बालक कुछ समय के लिए एक छोटी से घड़ी में छुप सकता है वहाँ पल नहीं सकता कर्ण की दिव्यता मेरे आवास में कैसे पल सकती है हस्तिनापुर के सिहासन पर अधिकार है उसका उसका अधिकार है राजकुमारी कुंती की मंता पर नहीं अधीरत कर्ण को कभी हस्तिनापुर का सिंहासन प्राप नहीं होगा क्यूकि कर्ण महराज पांडू का फुत्र नहीं शत्रियों में नियों के माधिम से भी पुत्र फ्राप्त होना उचित माना गया है किंदो उस पद्दती में समग्र परिवार की सहमती होती है विवास से पूर्च जन्मा बालब स्त्री के पती की संतान कभी मानी नहीं जा सकती। राजकुमारी का ये रहसी यदि प्रकट हो गया। तो महराज, प्रोध में आकर राजकुमारी का त्याग भी कर सकते हैं। महामहीन, इस बात को हस्तनापुर का अपमान मानकर कुंती राश्ट्र पर आक्रमन कर सकते हैं. जब माता सीधा की पवित्रता पर संदे होता था, तो राजकुमारी का क्या होगा? तर्ण का क्या होगा? तो क्या राजकुमारे की कोक से जन्म लेना, कर्ण का दुर भाग्या है? माता तो केवल जन्म देती है अधीरत, भाग्य तो विधाता देते हैं. कर्ण को प्रेम और परामश दीजे, उससे अधिक, उसे समाज से और कुछ नहीं दिला पहेंगे आप. तो समाज के भैसे, मैं कर्ण को उसकी माता के प्रेम से वंचित रखूंँ? अधीरत मोद है, आप लोटा है? कर्ण के भैसे माता है, आप विख कर्ण को उसे दोगे हैं. जयारे तो सम्हों के भाग्य तो पिख नहीं है? आप बालगे तो नहीं है, भाग्यारे मैं दो भाग्यों दिला दे लिएम से एक भाग्यामाश आवर नहीं हैं. राजकुमर आपकी और से करण के लिए कोई भेंट प्राप्त करने आया बच्चों के स्माण कच्चे होते हैं आपकी दी गई भेट करण के लिए आपके स्माणों का अधार बन जाएगी करण पुत्र तुम्हें भेट में देने ही ओके मेरे पास कुछ भी नहीं केवल इस अंगोठी के इसे संभाल कर रखना जीवन में एक बार इस अंगोठी के बदले तुम्हें हस्तिनापुर से वर्दान प्राप्त होगा प्राप्त है झाल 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 अधिरत महद है, आपने महाराज कुंती भोच तथा कुंती राष्च्ट पर बहुत बड़ा उपकार किया है और दुख की बात यह है, कि आपका यह अनुग्रा कोई कभी जान नहीं पाएगा मैंने क्यवर अपना कर्ताफे नभाया देगी किन्तु दुख इस बाता है कि एक बार पूरना हूँ समाज के भेन करन को उसके अधिकार से वन्चित कर दे है झाल स्झार झाल झाल झाल